Hello Friends, मैं विश्वेंद्र आप सबका ज्ञान संगम क्लासेस पर स्वागत करता हूं। आज हम Ecology and Environment के टॉपिक से इसका स्टैटिक पार्ट को पढ़ने वाले हैं। मैं इससे पहले Environment के Current Affairs को लेकर दो video बना चुका हूं, पार्ट वन एंड पार्ट टू। उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो सबसे पहले यह बातचीत शुरू होती है Ecology से कि Ecology क्या है। तो सबसे पहले आप खुद को ऑब्जर्व कीजिए, आप क्या करते हैं। आप नेचर से एयर लेते हैं यानी कि ब्रेथ करते हैं। जो पानी पीते हैं जब प्यास लगती है वह कहाँ से आता है? वो नेचर से आता है। इसी तरह आप नेचर से ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। इसी तरह आप अपने साथ वाले लोगों के साथ कुछ न कुछ इंटरेक्शन कर रहे होते हैं और Environment भी आपसे इंटरेक्शन कर रहा होता है। तो ये वन वे इंटरेक्शन ना होकर टू वे और यूं कहें कि बोथ वे इंटरेक्शन होता है। तो इसी तरह एक छोटे से ऑर्गेनिज्म को देखने जाएंगे तो वो क्या करता है, वो डायरेक्टली Environment के साथ कोई ना कोई इंटरेक्शन करता है। ठीक वही ऑर्गेनिज्म अपने दूसरे ऑर्गेनिजम्स के साथ कोई ना कोई इंटरेक्शन करता है। ठीक इसी तरह Environment भी उस ऑर्गेनिज्म के साथ कोई ना कोई इंटरेक्शन करता है। तो यह इंटरेक्शन एक साइड ना होकर दो तरफा होता है। तो जो स्टडी जिसमें हम ये म्यूचुअल रेसिप्रोकल रिलेशनशिप और इंटरेक्शन को पढ़ते हैं उसे हम Ecology बोलते हैं। तो Ecology की शुरुआत जो होती है एक इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म से होती है। एक इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म दूसरों से कुछ म्यूचुअल इंटरेक्शन करता है और ये सब Environment के साथ म्यूचुअल इंटरेक्शन करते हैं। जिस फील्ड में हम ये सब पढ़ते हैं उसे हम Ecology बोलते हैं। Ecology टर्म्स को एर्नेस्ट हेकल ने दिया था। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। तो Ecology जो है तीन लेवल पर प्रेजेंट होती है, एक इंडिविजुअल लेवल पर, एक पॉपुलेशन के लेवल पर, एक कम्युनिटी के लेवल पर। इंडिविजुअल को हम स्पीसीज बोल सकते हैं, स्पीसीज से बड़ी होती है पॉपुलेशन, पॉपुलेशन से बड़ी होती है कम्युनिटी। आने वाले लेक्चर्स में मैं आपको हर इस कीवर्ड को बिल्कुल बेसिक से लेकर डिटेल में बताऊंगा ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। हम इन सभी टर्म्स को अप्रोप्रिएट टाइम में और अप्रोप्रिएट लेक्चर में देखेंगे। एक जो आपको समझना है यहीं पर सबसे पहले आता है ऑर्गेनिज्म, स्पीसीज, उसके बाद पॉपुलेशन, उसके बाद कम्युनिटी और कम्युनिटी के बाद में आता है Ecosystem. Ecosystem से बड़ी चीज़ होती है बायोम, जिसे हम लैंडस्केप भी बोल सकते हैं। उसके बाद आता है बायोस्फीयर। तो Ecosystem को हम आने वाली स्लाइड्स में बिल्कुल डिटेल में पढ़ेंगे। Ecosystem क्या होता है, इसके कौन-कौन से components होते हैं। और बायोस्फीयर को आप बोल सकते हैं कि जो दुनिया का सबसे लार्जेस्ट Ecosystem है उसे हम बायोस्फीयर बोलते हैं।
और एक अगर आपसे कोई पूछे कि वन वर्ड में, वन लाइन में Ecology की डेफिनेशन बताइए, तो ecology is the study of ecosystems, यानी कि Ecosystem की जो स्टडी होती है उसे Ecology कहते हैं। मैं Ecosystem को आने वाली स्लाइड्स में आपको पढ़ाऊंगा, बट यहाँ भी मैं बता देता हूँ। Ecosystem जहाँ ये सब ऐसा सिस्टम जहाँ ये इंटरेक्शंस हो रहे होते हैं उसे हम Ecosystem बोलते हैं, और जिस स्टडी के थ्रू हम इन इंटरेक्शंस को स्टडी करते हैं उसे हम Ecology बोलते हैं। तो Ecosystem क्या होता है? मतलब Ecosystem होता है एक ऐसा सिस्टम जिसमें एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म के साथ में रहता है और एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं और अपने Environment के साथ इंटरेक्ट करते हैं। ये होता है Ecosystem. और Ecology से कैसे रिलेटेड है? ये जो इंटरेक्शन हो रहे हैं, जो रेसिप्रोकल इंटरेक्शन हो रहे हैं, जो म्यूचुअल इंटरेक्शंस हो रहे हैं, उनको जो स्टडी करता है वो है Ecology. मतलब Ecosystem एक ऐसा सिस्टम है जिसमें ये सब इंटरेक्शन हो रहे हैं और इन सब इंटरेक्शन को जो स्टडी करता है उसे कहते हैं Ecology. तो क्या-क्या Ecosystem हो सकते हैं? एक्वेटिक Ecosystem हो सकता है, जैसे आपके घर में आपने देखा होगा फिश का एक्वेरियम होता है, उसे हम एक टाइप का Ecosystem बोल सकते हैं। डेजर्ट का Ecosystem होता है, फॉरेस्ट का Ecosystem होता है, मैरीन Ecosystem होते हैं। इस टाइप में बहुत सारे Ecosystem आपको देखने में अपने चारों तरफ ही मिल जाएंगे। तो Ecosystem की एक जो सबसे बड़ी कैरेक्टरिस्टिक्स होती है कि Ecosystem जो होता है सेल्फ रेगुलेटिंग कम्युनिटी होती है लिविंग ऑर्गेनिजम्स की, और इसको हम बोलते हैं साइबरनेटिक सिस्टम। तो ये जो टर्म थी Ecosystem की वो आर्थर टेंसले ने दी थी और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका बन जाता है। इसके अलावा एक बात आपको याद रखनी है, धरती पर जितने भी Ecosystem है वो सभी इंटरकनेक्टेड है और इंटरडिपेंडेंट है। अगर Ecosystem एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड और इंटरडिपेंडेंट ना हो तो धरती पर लाइफ का सर्वाइवल बहुत ही मुश्किल हो जाएगा और कोई बचेगा भी नहीं। तो सभी Ecosystem बन मिलकर धरती पर एक बड़ा Ecosystem बनाते हैं जिसे हम बायोस्फीयर कहते हैं। तो Ecosystem में हर ऑर्गेनिज्म अपने साथ, अपने साथ वालों के ऑर्गेनिज्म के साथ और अपने Environment के साथ मैटर और एनर्जी का एक्सचेंज करते हैं। बेसिकली आपको यह समझना है कि exchange of matter and energy जो रहता है वो फिजिकल Environment के साथ रहता है। एक होता है ओपन Ecosystem. ओपन Ecosystem क्या होता है कि इसमें free exchange of energy and matter होता है विद आउटसाइड वर्ल्ड। एक होता है क्लोज Ecosystem. इसमें जितना ओपन सिस्टम में फ्री एक्सचेंज होता है एनर्जी और मैटर का उतना नहीं हो पाता, इसलिए इसे हम क्लोज Ecosystem बोलते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात जो Ecosystem के बारे में आपको याद रखनी है कि Ecosystem में यूनिडायरेक्शनल फ्लो ऑफ एनर्जी रहता है, मतलब एनर्जी का जो फ्लो रहेगा नीचे के लेवल से ऊपर के लेवल तक जाएगा।
इसमें कोई म्यूचुअल नहीं रहेगा, रेसिप्रोकल नहीं रहेगा कि ऊपर से नीचे भी एनर्जी आ रही है और नीचे से ऊपर भी जा रही है। और जो मटेरियल्स यानी कि मैटर यानी कि न्यूट्रिएंट्स, न्यूट्रिएंट्स आप सबको पता है हम सबको चाहिए होते हैं एक प्रॉपर वे में और एक प्रॉपर अमाउंट में, ताकि हमारी बॉडी अच्छे से फंक्शन कर सके। तो ECOSYSTEM में जो न्यूट्रिएंट्स का फ्लो रहेगा वो साइक्लिक मैनर में रहेगा और जो एनर्जी का फ्लो रहेगा यूनिडायरेक्शनल रहेगा। ये बात आपको अच्छे से ध्यान रखनी है। इसके बाद आता है COMPONENTS OF ECOSYSTEM, यानी कि ECOSYSTEM के क्या-क्या कंपोनेंट रहते हैं। ECOSYSTEM के बेसिकली दो कंपोनेंट रहते हैं, एबायोटिक कंपोनेंट और बायोटिक कंपोनेंट। तो एबायोटिक जो रहता है वो नॉन लिविंग होता है और बायोटिक होता है वो लिविंग रहता है। तो एबायोटिक में आपका क्या-क्या आएगा? एबायोटिक में आएगा आपका लाइट हो गया, वाटर हो गया, एयर हो गया, टेम्परेचर हो गया, ये सब एबायोटिक कंपोनेंट हैं। सॉइल भी एक बहुत बड़ा एबायोटिक कंपोनेंट है। तो एबायोटिक कंपोनेंट की जो करेक्टरिस्टिक्स रहती हैं, एबायोटिक कंपोनेंट कैसा है वो डिसाइड करता है कि उस ECOSYSTEM में कैसी लाइफ होगी और कैसे सर्वाइव करेगी और कैसे उसे फूड मिलेगा और कैसे उसे एनर्जी मिलेगी। बायोटिक कंपोनेंट्स को हम आगे भी दो टाइप में फर्दर डिवाइड कर सकते हैं, प्रोड्यूसर एंड Consumers। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे हम डिटेल में पढ़ेंगे। आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि मैंने बायोटिक और एबायोटिक को अलग-अलग दिखाया है। तो एबायोटिक जो है जैसा मैं बता चुका हूँ वो नॉन लिविंग रहता है। वाटर हो गया, सॉइल हो गया, एयर हो गया, मिनरल हो गया, लाइट रह गया, टेम्परेचर हो गया, ये सब एबायोटिक कंपोनेंट्स रहते हैं। बायोटिक्स में लिविंग ऑर्गेनिज्म आएंगे, प्लांट्स हो सकते हैं, एनिमल्स हो सकते हैं, ह्यूमन बींग्स हो सकता है, बैक्टीरिया, एल्गे, फंगस, प्रोटोजोआ, कुछ भी हो सकता है। वायरस भी इनफैक्ट बायोटिक कंपोनेंट है, लाइक कोरोना वायरस। इसके बाद आता है बायोटिक कंपोनेंट का फर्स्ट डिवीजन, जिसे हम बोलते हैं PRIMARY PRODUCERS यानी कि autotrophs। Autotrophs क्या होते हैं? सिंपल लैंग्वेज में हम बोलें तो autotrophs वो बायोटिक कंपोनेंट्स हैं या वो लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं जो अपना फूड अपने आप से बना सकते हैं। तो बेसिकली हमने जो अब तक पढ़ा है कि जो फूड बनाते हैं वो फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से फूड बनाया जाता है, जिसमें कार्बोहाइड्रेट्स को सिंथेसिस करते हैं CO2 से और वाटर की प्रेजेंस में और सनलाइट की प्रेजेंस में, ये सब रहता है। अभी तक हमने ये पढ़ा है, पर अब हमें एक दूसरी चीज और पढ़नी है। एक प्रोसेस और होता है कीमोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस जो है लाइट की प्रेजेंस में हो रहा है, कीमोसिंथेसिस जो है लाइट की एब्सेंस में होगा, मतलब इसमें केमिकल एनर्जी से फूड बनाया जाएगा। वहाँ क्या हो रहा था, वहाँ सनलाइट और वाटर की प्रेजेंस में CO2 से कार्बोहाइड्रेट्स बनाई जाती है। कार्बोहाइड्रेट्स जो है बॉडी के लिए एनर्जी गिविंग फूड रहता है। तो फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से जो फूड बनाते हैं autotrophs, उनमें आते हैं ग्रीन प्लांट्स हो जाता है, कुछ बैक्टीरिया होते हैं, कुछ एल्गे रहते हैं। तो आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, अगर ए पिक्चर को देखेंगे तो वो प्लांट है, अगर बी में देखेंगे तो वो एल्गे टाइप मैंने कुछ आपको शो किया है।
और सी में देखेंगे तो बैक्टीरिया। के बाद आता है Consumers, ये भी बायोटिक कंपोनेंट ऑफ Ecosystem है। इन्हें हम heterotrophs भी बोलते हैं और phagotrophs भी बोलते हैं। इन टर्म्स को हम बिल्कुल डिटेल में समझेंगे। तो जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि कंज्यूमर क्या होते हैं, जो अपना फूड खुद नहीं बना सकते। अगर अपना फूड खुद नहीं बना सकते तो क्या करेंगे, या तो किसी प्लांट्स को खाएंगे या किसी एनिमल्स को खाएंगे, या हो सकता है प्लांट्स को भी खाते हैं और एनिमल्स को भी खाते हैं, वो डिपेंड करता है कि कैसी अवेलेबिलिटी है। तो heterotrophs क्या होते हैं? heterotrophs होते हैं सेकेंडरी एंड टर्शरी Consumers. इनको अभी हम ही देखेंगे। तो कंज्यूमर को हम उनके साइज के बेसिस पर दो टाइप में डिवाइड कर सकते हैं, macro consumers and micro consumers. Micro consumer को हम सेप्रोट्रोप्स भी बोलते हैं। तो मैक्रो जो Consumers होते हैं वो प्लांट्स पर और एनिमल्स पर या दोनों पर ही फीड करते हैं, यानी कि इनसे अपना भोजन प्राप्त करते हैं। तो सबसे पहले जो मैक्रो कंज्यूमर आता है उसे हम हार्बीवोर्स बोलते हैं। इन्हें हम प्राइमरी Consumers भी बोलते हैं। ये फूड के लिए अपने प्लांट्स पर डिपेंड करते हैं। इसके बाद सेकेंडरी Consumers आता है जो प्राइमरी Consumers पर अपने फूड के लिए डिपेंड करते हैं। इसके बाद कार्निवोर्स आता है। कार्निवोर्स को हम टर्शरी कंज्यूमर भी बोल सकते हैं और ये सेकेंडरी Consumers पर अपने फूड के लिए डिपेंड करते हैं। ये सबसे टॉप पर होते हैं, मतलब सबसे नीचे autotrophs यानी कि प्रोड्यूसर्स, फिर आपका आता है हार्बीवोर्स, फिर आपका आता है सेकेंडरी Consumers, फिर आपका आता है टर्शरी Consumers. मतलब कार्निवोर्स में जो टर्शरी कार्निवोर्स है या टर्शरी कंज्यूमर है वो सबसे टॉप पर रहता है। उसके बाद आता है ओमनीवोर्स। एक ये स्पेशल केस ऑफ Consumers रहता है जो प्लांट्स को भी खा सकते हैं और एनिमल्स को भी खा सकते हैं। इसका सबसे इंपॉर्टेंट एग्जांपल है ह्यूमन बीइंग हो गया, डॉग हो गया, कैट हो गई, ये सब ओमनीवोर्स हैं। इसके बाद जब हम कंज्यूमर को साइज के बेसिस पर डिवाइड करते हैं तो माइक्रो Consumers भी आते हैं। माइक्रो Consumers का एक दूसरा नाम है सेप्रोट्रोप्स। ये जितने भी कीवर्ड्स हैं, हार्बीवोर्स हो गया, कार्निवोर्स हो गया, ओमनीवोर्स हो गया, सेप्रोट्रोप्स हो गया, autotrophs हो गया, इनकी डेफिनेशंस आपको क्लियरली याद होनी चाहिए, क्योंकि ये किसी भी एग्जाम में सीधा पूछा जा सकता है और नीचे चार ऑप्शन में चार डेफिनेशन दी जा सकती है। तो ये बहुत ही ईजी है, इसलिए आप इनको आसानी से याद कर सकते हैं। तो सेप्रोट्रोप्स ऑफ Consumers क्या होते हैं, जैसे सपोज कीजिए कि सड़क पे कोई एक्सीडेंट हो गया और उसमें किसी डॉग की डेथ हो गई। उसके बाद आप देखते हैं उस पर कुछ बैक्टीरियाज आ जाते हैं और कुछ ऐसे वल्चर टाइप बर्ड्स भी आ जाते हैं जो उसको डिकम्पोज करते हैं, डेड ऑर्गेनिक मैटर पे जिंदा रहते हैं, उन्हें हम सेप्रोट्रोप्स भी बोल सकते हैं। इसके बाद मैंने आपके लिए एक ये अपनी हैंड रिटन में एक ये पिक्चर डाली है। मेरी राइटिंग इतनी ठीक नहीं है पर मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आएगी। तो ये मैंने बेसिकली कंज्यूमर का एक इजी डिवीजन शो किया है। सबसे पहले हार्बीवोर्स। हार्बीवोर्स वो हैं जो डायरेक्टली प्लांट्स को खाते हैं, यानी कि autotrophs को खाते हैं, प्रोड्यूसर्स को खाते हैं, जिसमें डियर हो गया, गोट हो गया। इसके बाद आता है कार्निवोर्स। कार्निवोर्स जो वो हैं जो हार्बीवोर पर अपने फूड के लिए डिपेंड रहते हैं। इसमें सेकेंडरी कार्निवोर्स और टर्शरी कार्निवोर्स, जैसे फ्रॉग ने किसी हार्बीवोर्स को खाया, अब फ्रॉग को स्नेक ने खाया, मतलब है तो दोनों ही कार्निवोर बट एक उससे बड़ा है और एक उससे छोटा है। उसके बाद ओमनीवोर्स जो बोथ प्लांट्स एंड एनिमल्स पर डिपेंड करता है, ह्यूमन बीइंग। उसके बाद आता है सेप्रोट्रोप्स, जिसे हम डेट्रिटिवोर्स भी बोल सकते हैं, जैसे आंट और क्रैब, ये मैं आपको बता चुका हूँ। एक स्पेशल कैटेगरी ऑफ कंज्यूमर आती है पैरासाइट्स। पैरासाइट्स और इन बाकी दूसरों में क्या डिफरेंस है, मतलब आदमी ने खाना खाया, प्लांट से लिया या कुछ भी किया, उसके बाद आदमी खाना खाता है और घूम फिर के फिर आ जाता है, वो प्लांट के साथ या एनिमल के साथ चिपका नहीं रहता। पैरासाइट में क्या रहेगा कि जहाँ से उन्हें फूड मिल रहा है वो उसके साथ चिपके रहेंगे, मतलब कंटिन्यूअस रिलेशन है, घूम फिर के नहीं आएंगे, ऐसा नहीं है कभी आ गए कभी चले गए, उसके साथ ही रहेंगे। तो इस वे पे हम अगर इन्हें डिवाइड करें तो दो टाइप के पैरासाइट्स आपको देखने को मिलेंगे। एंडो पैरासाइट जो इनसाइड बॉडी के इनसाइड में रहते हैं, मतलब लीवर में काफ़ी पैरासाइट हमारे रहते हैं। उसके बाद आपको एक्टो पैरासाइट होते हैं जो आउटसाइड रहते हैं। एक आपने सुना होगा जोक, जिसे लीच भी बोलते हैं हम, ये सब एक्टो पैरासाइट हैं जो आउटसाइड ऑफ बॉडी रहते हैं। इसके बाद डिकम्पोजर्स मैं बता चुका हूँ। डिकम्पोजर्स कौन से होते हैं? डिकम्पोजर्स वो होते हैं जो डेड ऑर्गेनिक मैटर पर डिपेंड करते हैं और ये किसी भी ऑर्गेनिक मैटर को इतना डिकम्पोज करते हैं ताकि उसे सोइल दोबारा यूज़ कर सके। सोइल को यूज़ करने से सोइल फर्टाइल होती है, एनरिच होती है, फिर से उसमें प्लांट्स उगते हैं और ये साइकिल ऐसे कैरी ऑन होता रहता है और चलता रहता है। ये फिगर मैंने आपके लिए शो किया है। सबसे नीचे आता है बॉटम पर सोइल यानी कि डिकम्पोजर। डिकम्पोजर में आपने सुना होगा अर्थवॉर्म रहते हैं। अर्थवॉर्म क्या करते रहते हैं? डिकम्पोज करते रहते हैं और सोइल फर्टाइल बनती रहती है। उसके बाद आता है PRIMARY PRODUCERS, जिन्हें हम autotrophs बोलते हैं, जिसमें प्लांट्स हो सकते हैं, कुछ बैक्टीरियाज हो सकते हैं, जिसमें फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होता है। और उसके बाद आता है हार्बीवोर्स, जिन्हें हम प्राइमरी Consumers बोल सकते हैं, जो डायरेक्टली PRIMARY PRODUCERS पर डिपेंड करते हैं। उसके बाद ये कार्निवोर्स, टॉप कार्निवोर्स, ये मैं आपको बता चुका हूँ। अब जैसा कि हम पढ़ रहे थे कि ECOSYSTEM में क्या होता है, एक तो मैटर का ट्रांसफ़र होता है, एक एनर्जी का ट्रांसफ़र होता है। अब समझते हैं कि वो कैसे होता है। वो सबसे डिपेंड करता है Food Chain पर। Food Chain क्या होती है? Food Chain होती है जैसे मान लीजिए कि किसी ECOSYSTEM में दो ही ऑर्गेनिज्म रह रहे हैं, तो दो ऑर्गेनिज्म रह रहे हैं तो अब वो कैसे अपनी एनर्जी ले रहे हैं, कैसे अपना मैटर ले रहे हैं, कौन किसको खा रहा है, कैसे खा रहा है, ये सब Food Chain का हिस्सा होता है। तो Food Chain की अगर हमें साइंटिफिक डेफिनेशन देनी हो, Food Chain is the sequence of eaten and being eaten produces transfer of food energy and, मतलब Food Chain हमें बताती है कौन किसको खा रहा है, कैसे खा रहा है, और एनर्जी और फूड का कैसे ट्रांसफ़र हो रहा है। तो ये बेसिकली सीक्वेंस रहता है। तो Food Chain स्टार्ट कहाँ से होगी? जहाँ से खाना बन रहा है। खाना कौन बना रहा है? प्रोड्यूसर्स बनाते हैं खाना, यानी कि autotrophs खाना बनाते हैं। और सबसे आखिरी में कहाँ ख़त्म होगी? जो टॉप कार्निवर है, हमने बताया था जो टर्शरी लेवल पर बैठा है, वहाँ पर ये Food Chain ख़त्म हो जाएगी। एक बात और क्या है, जैसे हम बॉटम से लेकर और ऊपर टॉप तक चलते जाते हैं तो एनर्जी का फ्लो जो है, एनर्जी टोटल जो Ecosystem है वो कम होती चली जाती है। तो जितनी छोटी Food Chain रहेगी उतनी ही एनर्जी ज़्यादा रहेगी। ये जो एनर्जी का कंसेप्ट है, आने वाले लेक्चर्स में मैं आपको इकोलॉजिकल पिरामिड्स करवाऊंगा, वहाँ पर एनर्जी का कंसेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर करवाऊंगा। जैसे मैंने आपके लिए ये पिक्चर शो की है, मतलब सन, सन किसको मिली? ग्रास को। ग्रास में क्या रहता है? क्लोरोफिल होता है, ऊपर से वाटर भी मिल गया, तो ग्रास ने फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से अपना फूड बनाया। अब फूड में प्राइमरी कंज्यूमर, जिसे हम हार्बीवोर्स बोल सकते हैं, ग्रास हॉपर आया और उसने इसको खाया। अब ग्रास हॉपर को खाने के लिए सेकेंडरी कंज्यूमर कार्निवोर्स बैठा है। स्नेक ने क्या किया, अब इस ग्रास हॉपर को खा लिया। अब उसके बाद टर्शरी कंज्यूमर कार्निवोर्स बैठा है, मतलब ईगल बोल सकते हैं या हॉक बोल सकते हैं, उसने इस स्नेक को खा लिया। सर्टेन एज के बाद इस हॉक की डेथ हो गई। अब डेथ हो गई तो इसको डिकम्पोज करने के लिए कोई फंगी आएगा या कोई बैक्टीरिया आएगा जो इसको डिकम्पोज करेगा। अब डिकम्पोज होने के बाद ये जो इसकी डेड बॉडी थी वो स्मॉलर स्मॉलर पार्ट में इन्होंने डिकम्पोज कर दिया और वो दोबारा से सॉइल में बन मिल गई। अब सॉइल में मिलने के बाद सॉइल फर्टाइल हो गई, फिर से उस पर ग्रास उगी, प्लांट उगे, ट्री उगे और ये जो साइकिल है ये चलता रहेगा। तो एनर्जी का फ्लो जो है यूनिडायरेक्शनल है। कैसे? प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर से प्राइमरी कंज्यूमर, प्राइमरी कंज्यूमर से सेकेंडरी और टर्शरी, ये सब चलता रहेगा। उसके बाद जो मैटर का जो आपका ये जो साइकिल है वो बिल्कुल साइक्लिक है, वो पूरा चलेगा, वो यूनिडायरेक्शनल है और आपको मैटर का फ्लो साइक्लिक है। तो Food Chain जो है दो टाइप्स की रहती हैं। Grazing Food Chain सबसे पहले हम पढ़ेंगे। तो Grazing Food Chain कौन सी होती है? जो प्लांट से और या पार्ट ऑफ प्लांट से शुरू होती है। मतलब Food Chain कहाँ से शुरू होगी? Food Chain प्रोड्यूसर से ही शुरू होगी। तो प्रोड्यूसर क्या हो सकता है? या तो प्लांट हो सकता है या कोई डिकम्पोजर हो सकता है या बैक्टीरिया हो सकता है। तो ग्रेजिंग, जैसा कि नाम से पता चल रहा है, ग्रेजिंग, ग्रेजिंग का जो रिलेशन है वो ग्रास से है। तो ग्रास में क्या है? ग्रास क्या है? प्लांट हो गया या पार्ट ऑफ प्लांट हो गया। तो ये बेसिकली ग्रीन प्लांट से शुरू होगी और उसके बाद ये ऊपर तक जाएगी। जैसे कोई प्लांट था, प्लांट को कैटरपिलर ने खाया या उसके पार्ट को खाया, कैटरपिलर को लिजर्ड ने खाया, लिजर्ड के बाद को स्नेक ने खाया। तो इस तरह ये Grazing Food Chain चलती है। इसके बाद आता है Detritus Food Chain. Detritus का मतलब होता है डेड एनिमल या dead part of the plant. तो ये कहाँ से शुरू होगी? जो डिके प्लांट है या एनिमल है उससे शुरू होगी। जैसे लीटर हुआ, लीटर को अर्थवॉर्म ने डिकम्पोज कर दिया, अर्थवॉर्म को हेन ने खा, हेन को हॉक या किसी ईगल ने खा लिया। तो ये होती है Detritus food chain. तो दो टाइप की Food Chain रहती है। इसके बाद आता है Food Web. Food Web और स्पाइडर वेब। स्पाइडर वेब आपने देखा होगा कभी, उसमें बहुत सारे इंटरलिंक्स होते हैं, बहुत सारे इंटरकनेक्टेड होते हैं। तो Food Chain क्या रहती है, एक Food Chain होगी, दो Food Chain होगी, तीन Food Chain होगी, तो बहुत सारी जो Food Chain रहती हैं वो आपस में इंटरलिंक होती हैं। जैसे स्पाइडर वेब एक इंटरलिंक होता है, तो इससे क्या होता है कि एक बहुत बड़ा नेटवर्क बन जाता है स्पाइडर वेब की तरह, जिसकी वजह से क्या होता है कि एक एनिमल या एक ऑर्गेनिज्म के पास या एक कंज्यूमर के पास बहुत सारे ऑप्शन रहते हैं कि उसे एक ही टाइम पर क्या खाना है, तो उसे हम Food Web बोलते हैं। तो Food Web क्या हो गया, Food Web is a like a spider web connection और network of the food chains. मतलब बड़ी जो Food Chains हैं उन्हें हम Food Web बोलते हैं। Collection of food chains is known as Food Web. तो Food Web जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये बहुत सारे ऑप्शन और अल्टरनेटिव प्रोवाइड करती है कि एक ऑर्गेनिज्म के पास फूड के कितने ऑप्शन रहेंगे। जितने ऑप्शन ज़्यादा रहेंगे ऑर्गेनिज्म के सर्वाइवल के चांस उतने ही अच्छे और उतने ही ज़्यादा रहेंगे। जैसे मैंने आपको ये पिक्चर में दिखाया है, आप देखिए। अब फ्रॉग के पास कितने ऑप्शन हैं यहाँ खाने के लिए। फ्रॉग ड्रैगन फ्लाई को भी खा रहा है, फ्रॉग मॉथ को भी खा रहा है, फ्रॉग आंट को भी खा रहा है। इसी तरह आप और देख सकते हैं। अब ये कोकोबुरा फ्रॉग को भी खा सकती है, उसके बाद ये इस कीड़े को भी खा सकती है, इंसेक्ट को भी खा सकती है। तो ये Food Web है, मतलब इसमें बहुत सारी Food Chains एक दूसरे के साथ इंटरकनेक्टेड हैं, इंटरमिक्स हैं, इंटरमिंगल हैं। जितनी बड़ी Food Web होगी उतना ही सर्वाइवल का चांस अच्छा रहेगा। तो आज ये जो स्टैटिक पार्ट था जिसमें हमने Ecosystem को स्टडी किया, Ecology को स्टडी किया, उसके बाद हमने Food Chain और Food Web को स्टडी किया, वो यहीं ख़त्म होता है। जल्दी ही हम आपके सामने नेक्स्ट लेक्चर लेकर आएंगे। आपने हमें सुना उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियोज़ को लाइक एंड शेयर कीजिए। Thank you.